तो दोस्तों अगर आपके भी मन में कुछ इस तरह के सवाल उठ रहे होंगे कि यार मुझे कौन सा कैमरा परचेज़ करना चाहिए, इस साल का ये आखिरी महीना है, क्या मुझे इस साल के आखिरी महीने में कोई कैमरा परचेज़ करना चाहिए, नहीं परचेज़ करना चाहिए, या फिर मुझे इस साल का जाने का वेट करना चाहिए, क्या पता 2023 में मुझे कोई अच्छा कैमरा मिल जाए। लेकिन अगर मुझे इसी महीने परचेज़ करना है, इस एंड मंथ में अगर परचेज़ करना है, तो कौन सा बिगनर कैमरा मैं परचेज़ कर सकता हूँ, कौन से कैमरे में मुझे जाना चाहिए? क्योंकि आज के टाइम पे अगर देखा जाए तो मार्केट में निकॉन, कैनन, सोनी, पैनासोनिक में काफ़ी सारे मॉडल अवेलेबल है। और ये मोबाइल की तरह नहीं है दोस्तों कि मोबाइल में हर महीना कोई ना कोई मोबाइल अपडेट होते रहता है, नया वर्जन आते रहता है, नया मॉडल आते रहता है। बट कैमरों के लाइन में क्या है दोस्तों, साल में दो से तीन, मैक्सिमम दो होता है और बहुत ज़्यादा अगर हो जाए तो तीन मॉडल आ जाते हैं। बात करो कि मुझे कितना पुराना कैमरा ख़रीदना चाहिए, क्योंकि देखिए अगर DSLR camera लॉन्च होता है तो क्या एक अच्छे टाइम पीरियड तक वो चलता है। अगर मैं बात करूँ निकॉन डी छप्पन सौ के बारे में, बहुत लॉन्ग वो चला था, ये अभी जाके कुछ महीने पहले ही जाके वो डिसकंटिन्यू हुआ है। तो अगर मुझे कैमरा परचेज़ करना चाहिए तो कितना पुराना कैमरा परचेज़ करना चाहिए, आज इस video में हम बहुत सारी बातें करेंगे। बहुत सारे क्वेश्चन आपके दिमाग में आ सकते हैं, क्योंकि आप एक बिगनर लेवल से अगर स्टार्ट करना चाहते हो, अपने पर्सनल यूज़ के लिए लेना चाहते हो, फैमिली यूज़ के लिए लेना चाहते हो, या फिर छोटे मोटे सोशल प्लेटफॉर्म पे वर्किंग करना चाहते हो, तो यूज़र होते हैं एकदम बिल्कुल ज़ीरो नॉलेज वाले, जिनको इसकी नॉलेज नहीं होती है, तो हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए कैमरा ख़रीदने से पहले। तो जो मैं पॉइंट्स के साथ चलूँगा, काफ़ी डीपली बातें होंगी। वैसे एक दो वीडियोस हैं मेरे चैनल पे best beginner camera under fifty sixty K में, तो बट इस video में मैं काफ़ी ज़्यादा डीपली और कुछ बातों का जो सबसे ज़्यादा फोकस और ध्यान रखना है कि आपको कैमरा ख़रीदने से पहले क्या सोचना है, क्या जानना है उनके बारे में, इसका बहुत ज़्यादा हम ध्यान रखेंगे। तो सबसे पहला जो पॉइंट है, हम कैमरा ख़रीदेंगे बट इतना पुराना कैमरा नहीं खरीदेंगे जो पाँच छः साल हो चुके हो, वो स्टॉक करके कोई रखा और आपको भिड़ा दे। हम ऐसा कैमरा परचेस करेंगे आज जो दो से तीन साल हुए, मैक्सिमम तीन साल के अंदर जो भी कैमरा लॉन्च हुए हैं आप उनको परचेस कर सकते हो। और वो कौन कौन से कैमरा ये भी बताऊँगा। साथ ही साथ आप फोटोग्राफी के मामले में और वीडियोग्राफी के मामले में एक्चुअल में आपको क्या यूज़ करना है, कि यार मैं उस कैमरे से मैं फ़ोटो शूट करूंगा या फिर वीडियो शूट करूंगा, या फिर दोनों मुझे इक्वल चाहिए, फ़ोटो वीडियो दोनों शूट करूंगा। कुछ बेसिक फीचर्स को लेके चलेंगे ताकि जब भी आप उस कैमरे को यूज़ करो आप उसके फीचर्स को यूज़ कर पाओ, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों जब हम फोटोग्राफी के लिए कैमरे को परचेज करते हैं तो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू होता है कि उसका यार मेगापिक्सल ज़्यादा होना चाहिए, उसका आई ओ आई ओ परफॉर्मेंस कैसा है, उसके ऑटो फोकस पॉइंट्स कितने हैं। और उसके बाद अगर आप वीडियोग्राफी के लिए कैमरा परचेस करना चाहते हो तो भाई वीडियो में फोकस कैसा है उसका, उसका रेजोल्यूशन क्या है, मैक्सिमम रेजोल्यूशन क्या है, क्या मैं शूट कर सकता हूँ कि नहीं, या फिर परफॉर्मेंस कैसा है कैमरे का, इस पर भी हम बहुत ज़्यादा ध्यान देंगे दोस्तों। तो आज के इस video में मैं जिन कैमरे को भी कवर करूँगा तो सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं किसी स्पेशली मॉडल को नहीं बताऊँगा कि भाई आप इसी को ख़रीदो। मैं यहाँ पे जिन भी मॉडल को आपके साथ मैं शेयर करूंगा, जिन भी मॉडल के फीचर्स आपके साथ शेयर करूंगा, वो सारे अपने लेवल में बहुत बेस्ट हैं, ठीक है। और मैं तो बस यही कहूँगा कि भाई आपको जो सा ब्रांड पसंद हो, आंख बंद करके उस ब्रांड में चले जाना। यहाँ पे मैं कोई भी ऐसा मेरे प्रायोरिटी नहीं है कि मैं सिंगल ब्रांड को यहाँ पे मैं रखूँ कि आप इसी कैमरे को परचेज़ करो। जो आपको अच्छा लगे आप वो परचेज़ कीजिए, क्योंकि जितना भी मॉडल आपके साथ शेयर करने वाला वो अपने लेवल में बेस्ट है, ठीक है। वहाँ पे मैं बस ये बता दूंगा कि फोटोग्राफी के लिए या वीडियोग्राफी के लिए कौन सा आपको सिलेक्ट करना चाहिए दोस्तों। तो सबसे पहले जो मॉडल आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूँ वो है निकॉन का Z30 मॉडल। निकॉन का Z30 मॉडल निकॉन का रिसेंट लॉन्च हुआ मॉडल है और एक खास कर जो डिज़ाइन किया गया वो कंटेंट क्रिएटर्स के लिए डिज़ाइन किया गया। यहाँ पे मैं एक कैटेगरी भी रखूँगा, ठीक है, उसमें ये भी बताऊंगा कि कैमरा आपको कौन से कैटेगरी वाइज चुनना चाहिए। तो यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा फोकस किया गया इस कैमरे को कंटेंट क्रिएटर्स को देख के फोकस किया गया है। अगर आप अपडेट होना चाहते हैं या फिर सोशल प्लेटफॉर्म पे काम करना चाहते हैं, अपना पर्सनल ब्लॉग शूट करना चाहते हैं, ब्लॉगर बनना चाहते हैं, और ये कैमरा बहुत परफेक्ट कैमरा है। यहाँ पे अगर मैं फोटोग्राफी की बात करूँ दोस्तों, तो इस कैमरे में 21 मेगापिक्सल का CMOS DX sensor का यूज़ किया गया है। और यहाँ पे अगर ISO की बात करूँ तो ये 100 से 51,200 तक आप जा सकते हो, इसको हाई भी कर सकते हो। ISO की बात करूँ, बेसिक ISO एक फेक लाइट होती है या फिर कह सकते हो ये एक सेंसर की सेंसिटिविटी होती है, लाइट सेंसिटिविटी होती है, जिसको आप ऐसी जगह बूस्ट कर सकते हो जहाँ पे आपको लाइट, जो आर्टिफिशियल लाइट होती है थोड़ी कम होती है, वहाँ आपको बूस्ट कर सकते हो। वैसे बेसिक वीडियो के साथ इसलिए मैं आपको शेयर करूँ ताकि ISO क्या होता है ये भी आपको पता चल पाए। उसके बाद फोटोग्राफी से रिलेटेड अगर मैं और बेस्ट फीचर्स की बात करूँ, इसमें 11 FPS की कंटिन्यू शूटिंग है। अगर आप एक ऐसे मूवमेंट को शूट करते हो जो कि मूवमेंट में है, फास्ट है, लाइक अगर कोई खेल रहा हो या दौड़ रहा हो, अगर इस टाइप की फोटोग्राफी को शूट करना है तो आप 11 FPS की कंटिन्यू बर्स्ट मोड को ऑन कर सकते हो दोस्तों। साथ ही साथ फोटोग्राफी में अच्छे ट्रैकिंग के लिए इसमें 209 ऑटो फोकस पॉइंट्स दिए गए हैं। मींस अगर आप किसी को ट्रैक करना चाहते हैं, किसी की फोटो को क्लिक करना चाहते हो, आप बहुत अच्छे तरीके से इसको ट्रैक करके फोटो को शूट कर सकते हो दोस्तों। ये तो इस कैमरे की फोटोग्राफी की बात। अब मैं करता हूं आपको वीडियोग्राफी की बात। तो जो कैमरा कैपेबल है ना, वो फोर के थर्टी पी तक कैपेबल है। साथ ही साथ आप इसमें full H D video one twenty P तक शूट कर सकते हो। मीन्स 50 60 सारे रेजोल्यूशन आएंगे, 24 25 30 सारे रेजोल्यूशन आ जाएंगे। इस पर आप इनबिल्ट स्लो मोशन भी रिकॉर्ड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इंटरनल रिकॉर्ड करना चाहते हो तो वो भी आप इसमें शूट कर सकते हो। साथ ही साथ ये कैमरा प्रॉपर वीडियोग्राफी के मामले में बहुत बेस्ट फोकस में है दोस्तों, फोकस बहुत बड़ी बेहतरीन करता है। हाल ही में मैंने इसके बहुत सारे वीडियो बनाए। अगर आप इस कैमरे का अगर रिव्यू लेना चाहते हो, टेस्टिंग करना चाहते हो, तो आप मेरे चैनल पे विजिट कर सकते हो, जिसमें इस कैमरे से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगे।
तो अब मैं वो
कैटेगरी बताता हूँ कि इस कैमरे को भाई कौन परचेज कर सकता है। अगर आप स्टार्ट भी करना चाहते हो या फिर आप प्रो लेवल के हो आप सोशल प्लेटफॉर्म पे काम करना चाहते हो तो कौन सी कैटेगरी है, तो सबसे पहले बता दूं ये कंटेंट क्रिएटर को खास फोकस करके बनाया गया है। तो मींस अगर आप सोशल प्लेटफॉर्म पे काम करना चाहते हो, आजकल जो यार बहुत ज़्यादा फेमस है ना रील इंस्टाग्राम, अगर उसमें आप काम करना चाहते हो तो ये कैमरा बहुत परफेक्ट है। साथ ही साथ अगर आप ब्लॉगर बनना चाहते हो, काफ़ी लोग होते हैं जो पर्सनल ब्लॉग शूट करते हैं, डे टू डे लाइफ को अपने शेयर करते हैं, अगर ये भी बनना चाहते हो, ब्लॉगर बनना चाहते हो, इस कैमरे को परचेज कर सकते हो। साथ ही साथ यूट्यूब वीडियोज़, अगर जैसे मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ टिप्स, अगर कुछ इस टाइप की वीडियो भी बनाना चाहते हो तो भाई इसको आप खरीद सकते हो, क्योंकि यार बहुत बढ़िया कैमरा है, वेरी एंगल के साथ है, फुल टच कंट्रोल है और भी बहुत सारे खास फीचर्स दिए हुए हैं। साथ ही साथ अगर आप इसको फैमिली पर्पस से परचेज करना चाहते हो तो बिल्कुल नो डाउट इसको आप फैमिली पर्पस फैमिली पर्पस से भी दोस्तों परचेज कर सकते हो। कैमरा बहुत ही कॉम्पैक्ट एंड लाइट वेट है। इसके अगर रिव्यूज़ अगर वीडियोस देखना चाहते हो आपको मेरे चैनल पे विजिट जरूर करना पड़ेगा। और वीडियो अगर पसंद आता हो तो छोड़ के भी मजा ना, पूरा देखना, आपके लिए बहुत बेस्ट वीडियो होने वाला है ये। इसके बाद जो अगला मॉडल है वो है सोनी की तरफ से, सोनी का ZV-10 model. इसको लॉन्च हुए तो साल भर से थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है, लेकिन ये जो कैमरा है ना खासकर कंटेंट क्रिएटर को फोकस में रख के बनाया गया है। और रियली इसका मैंने ज़्यादा वीडियोस तो नहीं बनाया है, ज़्यादा प्रैक्टिकल भी नहीं किया, बट जितना भी किया है ना मैं बहुत ज़्यादा इंप्रेस हूँ, क्योंकि ये जो कैमरा है ना बहुत फास्ट कैमरा है, खासकर इसकी जो परफॉर्मेंस है ना दिल खुश हो जाएगा आपका। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फोटोग्राफी में सबसे स्पेशल आपको क्या देखने को मिलता है इस कैमरे में। तो इस कैमरे में आपको मिलता है 24 मेगापिक्सल का सीमो डीएक्स सेंसर देखने को मिलता है। अगर आप फोटोग्राफी करना चाहते हो तो 24 मेगापिक्सल से आप काफ़ी अच्छे फोटोग्राफी को शूट कर सकते हो। और खासकर इस अगर मैं कंटिन्यू शूटिंग की बात करूँ दोस्तों तो 11 एफपीएस की कंटिन्यू शूटिंग है। तो जैसे मैंने पहले बताया था, अगर आप कोई फास्ट मूविंग को कैप्चर करना चाहते हैं, फास्ट मोशन को कैप्चर करना चाहते हैं, तो 11 एफपीएस की कंटिन्यू शूट आप कैप्चर कर सकते हैं। उसके बाद अगर आईएसओ परफॉर्मेंस की बात करो तो इस कैमरे में आईएसओ परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया दोस्तों, 100 से बत्तीस हज़ार तक के बीच में आप आईएसओ को यूज़ कर सकते हो। और बढ़ाने की बात करो तो आप इक्यावन हज़ार तक उसे बढ़ा सकते हो दोस्तों। कैमरे को देखिए, इसमें जो प्रोसेसर लगा हुआ है ना काफी हाई स्पीड प्रोसेसर लगा हुआ है दोस्तों।
साथ
अगर मैं ऑटो फोकस पॉइंट्स की बात करूँ तो इसमें 425 ऑटो फोकस पॉइंट्स है, जो कि अपने सब्जेक्ट को काफी बेहतरीन तरीके से ट्रैक कर सकता है। चाहे मैं फोटो की बात करूँ चाहे मैं वीडियो की बात करूँ, नो डाउट कैमरा बहुत फास्ट है। ये तो रही फोटोग्राफी की बात। वीडियो में खास इसमें आपको क्या देखने को मिलता है दोस्तों, तो कैमरा 4K रेजोल्यूशन को शूट कर सकता है दोस्तों। साथ ही साथ आप इसमें इनबिल्ट स्लो मोशन भी रिकॉर्ड कर सकते हैं 120p फ्रेम रेट के अकॉर्डिंग। और साथ ही साथ नॉर्मल वीडियो भी आप 100 120p भी आप शूट कर सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पे अगर दोस्तों मैं वीडियो की बात करूँ, परफॉर्मेंस की बात करूँ तो बिल्कुल लाजवाब है। और आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आपने बहुत सर्च किया है, हो सकता है आपके लिए पूरा प्रॉपर बेसिक वीडियो ना हो, ज़ीरो से ना हो, तो इतना तो आपको पता ही होगा कि सोनी बहुत ज़्यादा फोकस करता है वीडियो के मामले में, मतलब इसकी जो वीडियो परफॉर्मेंस है वो लाजवाब है दोस्तों। साथ ही साथ वीडियोग्राफी में और भी ज़्यादा अगर आपको डायनेमिक रेंज या फिर कलर आपको बहुत ज़्यादा पसंद हो, एडिट करना बहुत पसंद हो, इसमें एस लॉक का ऑप्शन दिया हुआ है, जिससे कि आप बेटर कलर को इन्हेंस कर सकते हो दोस्तों।
अब
मैं बताता हूँ कि भाई कौन इस कैमरे को परचेज कर सकते हो। सबसे पहले जो मैंने बताया कि जो कंटेंट क्रिएटर को जो प्रायोरिटी है कंटेंट क्रिएटर्स के लिए, वो इस कैमरे को परचेज़ कर सकते हैं। अगर आप अपडेट होना चाहते हो, अपने अपने मोबाइल शूट करते थे, आप अपडेट होना चाहते हो कि मुझे यार थोड़ा अच्छा कैमरा चाहिए, ठीक है, क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, तो आप इस कैमरे को परचेज़ कर सकते हो। आप सोशल प्लेटफॉर्म पे वर्किंग करना चाहते हो, रील, शॉर्ट, उसके बाद बहुत सारे गेमिंग के लिए लाइव आना चाहते हो, तो ये कैमरा भी बहुत परफेक्ट है दोस्तों। साथ ही साथ आप ब्लॉगर बनना चाहते हो, डेफिनेटली इस कैमरे को दोस्तों परचेज़ कर सकते हो। उसके बाद बात करो, अगर आप फैमिली पर्पज से भी इस कैमरे को परचेज़ करना चाहते हो तो नो डाउट इस कैमरे को परचेज कर सकते हो। देखिए मैं जितना भी कैमरा बता रहा हूँ, ये जो कैटेगरी बता रहा हूँ, तो बिल्कुल आंख बंद करके इस कैटेगरी में से किसी को से भी मतलब हो आपका, ठीक है, जो भी आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी है कि मुझे इस पर्पज़ के लिए लेना है, तो वो आप ले सकते हो दोस्तों। दोनों कैमरे मैंने जो बताए एंट्री मॉडल के दोनों बहुत बेहतरीन और बेस्ट मॉडल है दोस्तों। तो मान सकता हूं कि इस समय जो एक बजट कैमरा, अगर मैं बिगनर बेस्ट कैमरे की बात करूँ, थोड़ी सी हाई हो गई है, बट आपका वन टाइम इन्वेस्टमेंट आपका बहुत अच्छा यूज़ में आ सकता है, क्योंकि आप अगर 50 से 60 हज़ार के बीच में अगर खर्च कर सकते हो ना, तो आने वाले 3-4 साल तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं।
दोस्तों
अगले मॉडल की तरफ बढ़ते हैं और आपसे मैं शेयर करने जा रहा हूं अगला कैनन का मॉडल। तो यहाँ पे जो मॉडल है कैनन का 200D मार्क टू मॉडल है और कैनन का M50 mark to model है। तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट कीजिए, क्योंकि अगर मैं बात करूँ कैनन के M50 mark to का जो ऑफिशियली डिसकंटिन्यू हो चुका है और कैनन का 200D मार्क टू कैमरा थोड़ा सा पुराना मॉडल है, और फिर भी अगर आप परचेज़ करना चाहते हो दोनों में से, अगर आपको M50 mark to का स्टॉक मिल जाता है, अवेलेबल हो जाता है, तो वो बहुत बेस्ट कैमरा। मैं ज़्यादा उसके बारे में नहीं बोलूँगा, लेकिन 200D मार्क टू खरीदना चाहते हो उसके बारे में भी ज़्यादा नहीं बोलूँगा। तो मैं बोलना क्या चाहता हूँ भाई, तो मैं ये बोलना चाहता हूँ दोस्तों, कैनन का बिल्कुल नया ताज़ा लेटेस्ट मॉडल जो लॉन्च हुआ है कैनन का आर टेन मॉडल है दोस्तों, बहुत ही परफेक्ट मॉडल उन्होंने लॉन्च किया है, बहुत ही फास्ट उन्होंने मॉडल लॉन्च किया है। मेरे कुछ वीडियोस है, आप देखना चाहते हो तो मेरे चैनल पे देख सकते हो, उसका मैंने अनबॉक्सिंग किया हुआ है, कैनन आर टेन का अनबॉक्सिंग किया है। मैं स्पेशली मैं बताऊं कि इस प्राइस रेंज में उन्होंने जो फीचर को ऐड किया है ना, बिल्कुल ज़बरदस्त फीचर है दोस्तों। यहाँ पे मैं two hundred D mark two को भी आपको मैं प्रेफर कर सकता हूँ, मैं बता सकता हूँ कि उसको ले लो अगर आपको ज़्यादा पैसे नहीं खर्च करने। फिर भी अगर मैं वैल्यू की बात करूँ तो उसकी वैल्यू भी आज के टाइम पे 55 या 57 के के बीच में है। उस प्राइस रेंज में जो आपके दो कैमरे मैंने परफेक्टली बताया है कि निकॉन और सोनी के, वो आप ले सकते हो। बट अगर आपका बजट है, आपका ठीक है, आपका बजट है 85 के तक का आपका बजट है, वैसे ये बजट तो बिगनर लेवल में नहीं आता है, फिर भी थोड़ा सा मैं बताना चाहता हूँ, अगर आपका बजट है, वन टाइम इन्वेस्ट करने का बजट है और कैनन ही लेना चाहते हो तो थोड़ा सा बढ़ा लेना भाई। और अगर आप अपनी लोकेशन में ही परचेज करना चाहते हो तो बजाज फाइनेंस और बहुत सारे ऐसे फैसिलिटीज़ है जिसके माध्यम से आप कैमरे को परचेज कर सकते हो। जो कैनन का आर टेन मॉडल है वो 24.2 मेगापिक्सल का इसमें सीमो सेंसर का इसमें डीएक्स है, सीमो सेंसर का इसमें यूज़ किया गया दोस्तों। अभी दोस्तों मैं इस कैमरे की अगर मैं आईएसओ परफॉर्मेंस की बात करूँ तो वो 100 से बत्तीस हज़ार तक जाता है और उससे आप इक्यावन हज़ार तक बढ़ा सकते हो। और भाई इसके बाद अगर मैं बताऊँ, अगर आपको कंटिन्यू शूट करना हो ना, ब्रश मोड यूज़ करना, तो 15 एफपीएस का मैकेनिकल शटर यूज़ होता है और 23 एफपीएस का इलेक्ट्रॉनिक शटर आप कंटिन्यू शूट कर कैमरे को हाई स्पीड बनाने के लिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा हाई परफॉर्मेंस देने के लिए इसमें डिजिक एक्स प्रोसेसर का यूज़ किया गया है। अब यहाँ पे फोटोग्राफी लेवल से अगर मैं इस कैमरे की बात करूँ, कौन लोग परचेज़ कर सकते हैं, अगर आप एक वाइल्ड शूटर हो, वाइल्ड फोटोग्राफी शूट करते हो, स्पोर्ट्स फोटोग्राफी शूट करते हो, आपको डीएक्स में, ठीक है, हंड्रेड के से नीचे अगर आपको बजट स्पेंड करना है, खर्चा करना चाहते हो, तो भाई ये कैमरा भाई परफेक्टली उनके लिए बना है दोस्तों। बिना सोचे समझे आप इसको परचेज कर सकते हो। इस कैमरे में छः सौ इक्यावन ऑटो फोकस जोन दिए गए हैं और साथ ही साथ इसमें dual pixel A F second, साथ ही साथ डीप लर्निंग का इसमें सपोर्ट दिया गया है। और क्या सब्जेक्ट को वो ट्रैक करता है, बहुत लाजवाब। ऑटो फोकस की बात करूं तो सिर्फ ह्यूमन पैट पे ये, अ, मतलब नहीं रुका है, इसके आगे आपको देखने को मिल जाएगा। व्हीकल अगर आप शूट करना चाहते हो तो ऑटो फोकस कर सकता है, कार एंड बाइक्स पे, एरोप्लेन शूट कर सकता है दोस्तों, तो मतलब ट्रेन शूट कर सकता है दोस्तों। तो, अ, ऑटो फोकस की जो लिमिट है ना एकदम ब्रेक कर दिया इस कैमरे में। बहुत हो गई फोटोग्राफी की बात, अब करते हैं वीडियोग्राफी में इसमें स्पेशल क्या दिया हुआ है। तो कैमरा फोर के कैपेबल है, कैमरा फोर के कैपेबल है, सिक्सटी पी में कैपेबल है दोस्तों, बट इसमें आपको क्रॉप देखने को मिलेगा। यहाँ पे फोर के थर्टी पी रिकॉर्ड कर सकता है कैमरा और ये सिक्स के का वीडियो ओवर सैंपल आपको देगा दोस्तों। साथ ही साथ फुल एच डी वीडियो 120p में शूट कर सकते हो, इनबिल्ट स्लो मोशन शूट कर सकते हो, फुल टच कंट्रोल है, वेरी एंगल है, कॉम्पैक्ट एंड लाइट वेट। अच्छा, अगर आप ऐसा कैमरा भी चाहते हो ना जो अच्छे परफॉर्मेंस के साथ एक लाख से नीचे अच्छे बेस्ट फीचर्स के साथ आए, ब्लॉगिंग करना चाहते हो, ठीक है, वेडिंग यूज़र हो, वेडिंग करना चाहते हो, ठीक है, वाइल्ड लाइफ हो, स्पोर्ट्स फोटोग्राफी करना चाहते हो, तो ये कैमरा उनके लिए बहुत ज़्यादा परफेक्ट होने वाला है दोस्तों, क्योंकि जो भी परफॉर्मेंस के साथ ये कैमरा आया है ना, डेफिनेटली ये यूज़र इसको आराम से खरीद सकते हैं। इस कैमरे की तो मिररलेस कैमरा है, DSLR Camera नहीं है, कैनन का आर टेन मिररलेस उनके आर एफ सीरीज़ का कैमरा है दोस्तों। ये आपका बजट नहीं है कि यार मेरा बजट मैं पिचासी हज़ार बयासी हज़ार नहीं खर्च कर सकता हूँ और मुझे कैनन में ही कैमरा चाहिए, तो यहाँ पे मैं दो मॉडल और सजेस्ट करना चाहूँगा आपको, जो है कैनन का एम फिफ्टी मार्क टू और कैनन का two hundred mark two camera है। ऑफिशियली तो मार्क टू जो एम फिफ्टी है वो डिसकंटिन्यू होगा, लेकिन स्टॉक मिल जाएगा आपको। वो कैमरा बजट में 55K के आसपास है, बजट में बहुत अच्छा कैमरा है दोस्तों, बिगनर लेवल का अच्छा कैमरा कैनन पसंद है तो उन दोनों मॉडल को आप सेलेक्ट कर सकते हो। दोनों मॉडल में 24 मेगापिक्सल का सीमोस सेंसर मिल जाता है और कैनन का M fifty mark two mirrorless camera है। अगर आपको वीडियो में ज़्यादा परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए तो आप mark two M fifty mark two को सिलेक्ट कीजिए। अगर आपको फोटोग्राफी में ज़्यादा वो हो, क्योंकि दोनों का अगर बजट की बात करूँ एकदम आसपास है दोस्तों, तो मैं यहाँ पे दोनों को डिफरेंस इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि एक मिररलेस कैमरा, एक DSLR Camera. अगर आपको बिल्ड क्वालिटी अच्छी चाहिए, स्ट्रॉन्ग बॉडी चाहिए, वो कैनन का 200 मार्क टू कैमरा है। फोटोग्राफी के लिए इसमें 24 मेगापिक्सल का सीमो सेंसर दिया गया, डीएक्स मॉडल है। साथ ही साथ आप 4K तक वीडियो को शूट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे 4K मेरे ख्याल से बिल्कुल मत कीजिएगा। जहाँ पे डुअल ऑटो फोकस भी बंद हो जाता है और यहाँ पे आपको अच्छा खासा क्रॉप फैक्टर भी देखने को मिल जाता है। तो फुल एच डी सिक्सटी पी तक कैपेबल है कैमरा, तो आप यूज़ कर सकते हो। और ख़ास अगर वीडियो में फोकस हो ना तो आंख बंद करके M fifty mark two camera ले लेना दोस्तों। उसी के साथ आप ई एफ माउंट के अच्छे प्राइम लेंस को सेलेक्ट कर लेना दोस्तों, आपके लिए बहुत परफेक्ट रहेगा। इसके साथ दोस्तों आप अडेप्टर लगा के आप कोई एक प्राइम लेंस को ले लेना, और कैनन का ई एफ माउंट का प्राइम लेंस बहुत सस्ता है दोस्तों, 9000 के आसपास है। आप काफ़ी बेहतरीन वीडियो को शूट कर सकते हो। अब बढ़ते हैं लास्ट मॉडल की तरफ। यहाँ पे मैं निकॉन का कैमरे को ऐड करना चाहूँगा। और दोस्तों मैं बात करूँ निकॉन के डी छप्पन सौ और पैंतीस सौ ऑफिशियली तो डिसकंटिन्यू हो गए, छप्पन सौ बहुत लंबे समय से था, पैंतीस सौ मॉडल उसके बाद लॉन्च हुआ था, बट दोनों ही एक साथ डिसकंटिन्यू हुए हैं। दोनों ही काफ़ी अच्छे मॉडल थे, बिगनर लेवल के कम प्राइस में अच्छे मॉडल थे। कंपनी थोड़ा सा ये देख रही है कि उस प्राइस रेंज में लोग स्मार्टफोन को भी परचेज़ कर ले रहे और कहीं ना कहीं देखें तो इनकी जो मार्केट है वो थोड़ी डाउन भी हो रही है, क्योंकि जो लोगों का एक बजट की बात करूँ ना जो बन चुका है वो तीस पैंतीस हज़ार से ज़्यादा का है, क्योंकि इस प्राइस रेंज में वो स्मार्टफोन ज़्यादा प्रेफर करते लेना, क्योंकि उसमें सारी चीज़ पॉसिबल हो जाता है दोस्तों। तो अब जो मॉडल कैमरा जो कंपनी जो मॉडल अब लॉन्च करती है थोड़ा कॉस्टली लॉन्च करती है। अगर मैं बात करूँ बजट की बात करूँ फिफ्टी के, सिक्सटी के, सेवेंटी के में आपको एक बेहतरीन कैमरा देखने को मिलता है और मिल भी रहा है। यहाँ पे मैं जितनी कैमरे की भी बात कर रहा हूँ जिसकी प्राइसिंग फिफ्टी फाइव के से अब भी है, ऊपर आपको देखने को मिलेगा। बट जितने मॉडल को भी मैंने आपके साथ शेयर किया है वो सारे बेस्ट मॉडल है दोस्तों। आप अपने ब्रांड के अकॉर्डिंग उनको सेलेक्ट कर सकते हो। सिर्फ वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना है आपको और एक अच्छे समय तक आप उनको यूज़ भी कर सकते हो, चाहे वो सोशली यूज़ करो, ठीक है, सोशल मीडिया पे यूज़ करो या फिर पर्सनल यूज़ करो, ठीक है, आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे काम कर सकते हो, रील शॉर्ट सब चीज़ें आप कर सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों मैंने जितने मॉडल बताए ना, कहीं ना कहीं आप वेडिंग यूज़र हो, अगर आप साइड बाय साइड कैमरा को ऑपरेट करना चाहते हो तो प्राइम लेंस, बेस्ट लेंस के साथ इनको ऑपरेट भी कर सकते हो दोस्तों। प्राइम लेंस मैंने इसलिए कहा ना, किट के साथ थोड़ा सा पॉसिबल ये नहीं हो पाता है कि उसको जो लाइट थोड़ा कम पास होता है सेंसर में, तो प्राइम लेंस के साथ आप साइड बाय साइड बहुत बेहतरीन काम कर सकते हो दोस्तों। उसके बाद मैं लास्ट निकॉन के मॉडल को ही मैं सिलेक्ट करना चाहूँगा, जो है निकॉन का Z fifty मॉडल। प्राइस में काफ़ी अच्छा डिस्काउंट इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। कैमरे की अगर मैं मेगापिक्सल की बात करूँ तो 21 मेगापिक्सल का सीमोस डीएक्स सेंसर के साथ ये आया है दोस्तों। अगर मैं आईएसओ की बात करूँ तो वो 100 से इक्यावन हज़ार तक यूज़ कर सकते हो और ज़्यादा हो तो और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हो। खासकर फोटोग्राफी की यहाँ पे मैं बात करूँ तो यहाँ पे 11 एफ की कंटिन्यू शूटिंग आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। और यहाँ पे मैं बात करूँ तो ऑटो फोकस की तो 209 ऑटो फोकस पॉइंट के साथ कैमरा आता है। कैमरा 2019 में लॉन्च हुआ था, लेकिन अब जो इसकी परफॉर्मेंस है स्पेशली मैंने भी निकॉन Z50 को ही परचेज किया, किया है दोस्तों, और साथ ही साथ 40 एम एम लेंस को परचेज किया था ताकि मैं एक लाइट, सिंगल लाइट के साथ मैं आराम से शूट कर सकूँ।
अब तक मैंने आठ से नौ महीने हो चुके मेरे कैमरे को लिए हुए और मुझे कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं आई है। प्रॉपर आप मेरी वीडियो रोज़ देखते होंगे तो आपको ये फील होता होगा कि जो मेरा फोकस है वो ना ना हंटिंग होता है ना डी फोकस होता है। तो ये आपने नोटिस ज़रूर किया होगा दोस्तों। निकॉन का Z50 model आज के टाइम पर जो अपडेट आपको देखने को मिलेंगे टू पॉइंट फोर ज़ीरो का अभी लेटेस्ट अपडेट आया, जो फोकस में और भी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आया है। तो दोस्तों नो ऑटो फोकस पॉइंट्स होने से क्या फोटोग्राफी में बेहतरीन और वीडियोग्राफी में बेहतरीन अपने सब्जेक्ट को ट्रैक करता है दोस्तों। वीडियो में इसमें आपको क्या फीचर देखने को मिलता है, इसमें दोस्तों 4K camera capable है, 4K resolution को शूट कर सकता है 30p के साथ। साथ ही साथ अगर बात करो फुल एच डी वीडियो 120p normal और full H D video 120 in slow motion भी कैमरा रिकॉर्ड कर सकता है दोस्तों। अब मैं दोस्तों बताता हूँ तो कैमरा कौन परचेज कर सकता है। ये बजट जो हो गया ना अब सेवेंटी के के आसपास हो गया है बजट इस कैमरे का डिस्काउंट करके, तो ये कैमरा खरीद सकते हैं अगर आप एक वेडिंग यूज़र है। वेडिंग यूज़र इस समय इस कैमरे को बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं और बहुत अच्छी डिमांड भी है इस कैमरे की। वेडिंग यूज़र है, अगर आप ऐसे एरिया पे हो जहाँ पे क्या है कि लो बजट में आपको बुकिंग मिलती है, आप वहाँ पे भी इस कैमरे को परचेज़ कर सकते हो और यूज़ कर सकते हो दोस्तों। अगर आप फैमिली पर्पज़ से हो, ट्रैवलिंग करते हो, तो आप इन सारे पर्पज़ से आप इसको यूज़ कर सकते हो दोस्तों। कैमरा थोड़ा सा ओल्ड है, ठीक है, 2019 में लॉन्च मॉडल है, बट आज के टाइम पे जो इसकी परफॉर्मेंस है बहुत अच्छी हो गई है दोस्तों। मैंने जितने भी कैमरे के बारे में आपके साथ शेयर किया है सारे ही सारे APS से DX क्रॉप कैमरे हैं जो कि एक लाख से नीचे कैमरे हैं। और बात करूँ मिनिमम जो प्राइस है ना वो 55 के से ऊपर है और 70 और 80 और 85 तक भी गए हैं। तो मैंने शायद बिगनर लेवल से कुछ ज़्यादा ही मैंने अपर मॉडल आपके साथ मैंने शेयर किए हैं, इसीलिए शेयर किए हैं क्योंकि जो रिसेंट में लॉन्च हुए आपको ये भी जानना ज़रूरी है। मैं सिर्फ पुराने मॉडल आपके साथ नहीं शेयर करना चाहता हूँ जो रिसेंट में लॉन्च हुए। हाँ, मान सकता हूँ दस बारह हज़ार और ऊपर है, बट वो कैमरे हैं नए लॉन्च हुए हैं, नई टेक्नोलॉजी के साथ आए और आने वाले समय में आपके साथ वो बहुत परफेक्टली काम कर सकते हैं दोस्तों। और सबसे मिनिमम रेंज की बात करूँ यार, कितना कम में मैं और जा सकता हूँ नीचे कि मुझे कोई कैमरा मिल जाए, तो अगर कैनन का 1500 डी अवेलेबल है तो खासकर अगर आप फैमिली पर्पज़ से लेना चाहते हैं, कहीं घूमने जा रहे हो और अपने घर में छोटे मोटे फंक्शन को अगर ऑपरेट करना चाहते हो, तो कैनन का 1500 डी भी एक अच्छा मॉडल है दोस्तों। अगर उसकी प्राइसिंग की बात करो थर्टी एट के या फिर फोर्टी के के आसपास भी उसकी प्राइसिंग होगी। बट मैं ये चाहूँगा कि आप अगर ऐसा कैमरा परचेज़ करो जो फोटो और वीडियो के लिए दोनों के लिए बहुत ज़्यादा परफेक्ट हो। मैं वीडियो के लिए बिल्कुल मना करूँगा कैनन का पंद्रह सौ डी मत खरीदना, ठीक है। आप थोड़ा सा और ऊपर जाइए, कैनन में लेना चाहते हो तो M fifty mark two model और कैनन का two hundred mark two model भी बहुत बेहतरीन मॉडल है दोस्तों। और अगर आप नए जनरेशन के कैमरे को परचेज़ करना चाहते हो तो वो भी मैंने आपके साथ शेयर किया। निकॉन का जी थर्टी मॉडल अभी रिसेंट में लॉन्च हुआ है, कैनन का आर टेन मॉडल रिसेंट में लॉन्च हुआ है, थोड़े से कॉस्टली है लेकिन ये एक ऐसे कैमरे है जो आपके हर एक फील्ड में बहुत बेहतरीन तरीके से काम कर सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पे अगर मैं लेंस की एबिलिटी बताऊँ, जितने कैमरे बताए उनके लेंस की एबिलिटी बताऊँ, प्राइम लेंस दोस्तों आपको सिर्फ बीस बीस हज़ार में हर कंपनी में देखने को मिल जाएगा। या कैनन की बात करूँ, सोनी की बात करूँ या फिर निकॉन की बात करूँ, सिर्फ बीस बीस हज़ार में आपको बेस्ट प्राइम लेंस ऑप्शन मिल जाएंगे जो कि एफ टू या फिर वन पॉइंट एट पे बेस्ड है दोस्तों।
I hope दोस्तों मैंने एक बिगनर लेवल से थोड़ा सा प्रो लेवल पे भी जाके आपको एक ऐसा कैमरे के बारे में बताया जो परफेक्टली आपके यूज़ में है और आप उसे लंबे समय तक भी यूज़ कर सकते हो। क्योंकि आप अगर इतना महंगी चीज़ को खरीद रहे हो दोस्तों तो आप ऐसा तो नहीं आज खरीदोगे कल बेच दोगे, उसको आपके साथ रखोगे ताकि जो कैमरा फर्मवेयर हो या फिर अगर न्यू टेक्नोलॉजी आप लेना लोगे तो क्या कि फर्मवेयर के साथ आपको अच्छे अच्छे अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे मैं ज़्यादा पुराने कैमरे को नहीं ऐड किया हूँ, ठीक है, 2019 में और इसी अक्टूबर नवंबर में आए हुए कैमरे की बात की जो दो से ढाई साल ही हुए हैं। नो डाउट आप उन कैमरे को भी परचेज कर सकते हो दोस्तों। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे इस वीडियो से आपको हेल्प मिला हो तो कमेंट कर दीजिएगा क्या ज़्यादा पसंद आया हो। लाइक ज़रूर कीजिएगा क्योंकि यार लाइक करेंगे तो आप जैसे भाइयों को ये वीडियो रिकमेंड होगी और उनको ज़रूरत हो सकता है। लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा दोस्तों अगर आपने चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपके साथ मैं हमेशा शेयर करता रहूँगा दोस्तों। चलिए दोस्तों एक नए वीडियो में जल्दी आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए गुड बाय।